प्यारे दोस्तों, आप लोगों का आपके यूट्यूब चैनल में स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों एक नया नोटिफिकेशन हो रहा है स्पोर्ट्स कोटे का, only for boys. Indian air force में वैकेंसी निकली है, आज ही का नोटिफिकेशन है और ऑनलाइन सबमिशन करना है। एप्लीकेशन फ़ीस कोई फ़ीस नहीं है इसमें। 11 सितंबर से लेकर 20 सितंबर के बीच में आपको करना है और ट्रायल डेट 3 अक्टूबर से 5 अक्टूबर जो है आपकी इसमें ट्रायल डेट रखी हुई है। तो आपको कैसे कैसे इसको भेजना है, आ, कोई ऑफलाइन नहीं, ऑनलाइन ही आपको भेजना है। कैसे कैसे करना है सारी वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं, अभी फ़िलहाल हम जो है नीचे की साइड चलते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पर गेम कौन कौन से हैं और क्या क्या प्रोसीजर। देखिए अनलिमिटेड वैकेंसी है, कोई भी ऐसा नहीं है इसमें। तो यहाँ पर जो गेम है वो अनलिमिटेड गेम रहेंगे। इसमें स्पोर्ट्स में कोई जो वैकेंसी है वो इन्होंने नहीं खोली है। तो हर गेम की है athletic 500 metre high jump, aquatics, diving, swimming, basketball centre, boxing cat, cycling track, cricket, fast bowling, football, gymnastic, hockey, forward, kabaddi, left right, allrounder, handball, squash, volleyball, weight lifting, wrestling, water polo. इनमें जो है वैकेंसी है और वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है। अभी हम इसमें और नीचे की साइड चलते हैं। तो यहाँ पर जो है ये जो है मेल आईडी दे रखी है, इस मेल पर आपको भेजना है। किस तरह से भेजना है वो भी हम आपको बताएंगे और इस पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वो आपको वीडियो के अंदर बताऊंगा। और जो इसमें लास्ट जो है 20 सितंबर से पहले पहले आपको ऑनलाइन भेजना है। क्या एज रहेगी इसमें वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो एज का जो क्राइटेरिया है आपका डेट ऑफ बर्थ 26 दिसंबर 2002 से 26 जून 2006 तक रहेगा। और candidate clear all the stage selection then upper age limit as on date involvement should be 21 year. ठीक है, तो अभी हम इसमें बात करते हैं कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन हमारी भी क्या रहेगी या और क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर हमें चाहिए। सो स्पोर्ट्स की वैकेंसी है ओनली बॉयज़ के लिए और अनलिमिटेड वैकेंसी है। ठीक है, देखिए यहाँ पर हम बात कर देखिए हम यहाँ पर बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। साइंस सब्जेक्ट के स्टूडेंट के लिए ट्वेल्थ में जो है मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इंग्लिश आपके पास होनी चाहिए, 50% आपके मार्क्स होने चाहिए, या pass 3 years diploma course engineering mechanical, अगर आप पे ट्वेल्थ का ये नहीं है तो ये आपके पास हो, जैसे टेंथ के बाद हम लोग कर लेते हैं तो आपके पास या ये हो, या और का मतलब होता है, या फिर आपके पास 2 year vocational course with non vocational subject physics, mathematics, education reorganise centre state university और मिनिमम 50% मार्क्स आपके होने चाहिए। English is not subject for vocation course. इसके बाद हम बात करते हैं अदर साइंस सब्जेक्ट, जो अदर साइंस के अलावा होते हैं उनके लिए क्या है। तो उनके लिए क्या है कि ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए और इंग्लिश में भी 50% आपके होने चाहिए। Pass 2 year course education board organise by the centre state, minimum 50% marks, English is not subject course.
कैंडिडेट, इसके बाद हम बात करते हैं नोट वन और नोट थ्री का जो हम इसमें बात करेंगे। यहाँ पर candidate science subject including the intermediate three years diploma course engineering two years course is non vocational subject physics math as well for other science subject. और सेकंड में है educational board reorganise the centre state से आपका रजिस्ट्रेशन हो shall on be consider. Third आपका जो पॉइंट है इसमें agree percentage marks before the diploma course seat diploma considered example 49% should be take round off 50% आपका होना चाहिए इसमें। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर स्पोर्ट अचीवमेंट क्या क्या चाहिए, जो सबसे बड़ी बात होती है, जो जो हमारे स्पोर्ट्स हैं उनमें क्या क्या चाहिए। तो हम सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसमें individual should have represent the country junior senior international any sport discipline mention pair one their current achievement should be given the reference during the selection trial. अगर आपने कंट्री में जूनियर और सीनियर इंटरनेशनल मीट में लिया, जैसे एथलेटिक है, सिंगल गेम है, इंडिविजुअल गेम है, ठीक है, तो उसमें आपका जो है, जो आपका रेफरेंस होगा, जो आपने अभी करंट में जो अचीवमेंट किया होगा सबसे पहले उसको यहाँ पर रखा जाएगा। दूसरे बात, individual should have the attention minimum standard fifth place in the junior national, represent state union territories senior national championship selection trial. जो जूनियर नेशनल में अगर खेला है उसमें फिफ्थ पोजीशन तक आया है तो उसको भी यहाँ पर रखा जाएगा, उसको रेफरेंस दिया जाएगा। रेफरेंस करंट में जो खेले हैं अचीवमेंट उनको सबसे पहले रखा जाएगा। लास्ट दो ईयर का जो है ये लोग जो है लेते हैं। In the team events individual, जैसे टीम इवेंट्स हो गया, जैसे वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, नेक्स्ट इसमें क्या है, represent the state in junior national championship conduct by represent the sport federation, mention sport discipline, current achievement should be given the reference. जो भी आपका करंट अचीवमेंट होगा उसको यहाँ पर रेफरेंस दिया जाएगा। उसके बाद इन्होंने जो दे रखा है BCCI candidate have the played all India inter university BCCI trophy under 19 23 Ranji trophy Duleep trophy, और इनको जो है क्रिकेट में मौका दिया जाएगा। ये क्रिकेट में यही वाले मान्य होंगे, मैंने आपको सारी बत, इसमें बता दिया है। उसके बाद जो हाइट मैंडेटरी है वो आपकी जो है इन्होंने दे रखी है मैंडेटरी मिनिमम 55 सेंटीमीटर स्पोर्ट मेल के लिए है। वेट आपका टू हाइट एंड एज दोनों से काउंट किया जाएगा। चेस्ट आपकी expensive 5 centimetre, hearing candidate should be able to hair force. तो ये सारी चीज़ें इन्होंने दे रखी है। तो हाइट का कोई ज़्यादा वो नहीं रहता, 150 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। और आपकी आइज़ वगैरह का है ये। आपका जो आपका जो एग्ज़ाम होगा वो कब होगा उसकी भी सारी चीज़ें इन्होंने दे रखी है। तो यहाँ पर फर्स्ट डे रहेगा आपका एयरमैन सेंटर, जो आपके जो Qualification sports, air force sports control board selection, physical test to be conduct by Tej campus air force station Delhi. Second day आपका रहेगा sport trial above the mention event, those candidate who have the clear the document verification, उनका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। उसके बाद थर्ड और फोर्थ को यहाँ पर क्या रहेगा, थर्ड फोर्थ को यहाँ थर्ड पे रहेगा यहाँ पर trial for the candidate who are short listed during the previous day trial, जो प्रीवियस डे में पिछले डे में जो हुए। चार और पाँच में मेडिकल एग्जाम रिकमेंडेंस कैंडिडेट, जो उनका जो मेडिकल होगा वो होगा चार और पाँच में, ये रहेगा। इसके बाद आपका जो है फिजिकल जो टेस्ट है उसमें क्या क्या वो रहेगा आपका, ये भी मैं बता देता हूँ। Ten pushup one minute, ten situp one minute, ten squat one minute, after the two break on the competition setups. उसके बाद इसमें क्या दे रखा है ये भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। यहाँ पर जो नोट करने वाली चीज़ें हैं, sport shoes and the sport track plant detail the except technique pushups situps public cap portal, ये पोर्टल है। उसके बाद sport skill trials, only PPT pass candidate will call the sport trial. Sport skill will conduct by the sport apply venue decide by the FCB Delhi NCR. इसके बाद आपका क्या चीज़ें है इसमें वो भी मैं और बता देता हूँ। How to apply, how to apply आपको अप्लाई कैसे करना है ये मैंडेटरी है। तो इसमें आपको क्या करना है, जो ये मेल आईडी है इसको आप नोट कर लेना। इसी मेल आईडी पे आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो दे रखे हैं, जब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके एक फॉर्म आएगा उसको पूरा भर के उसका आपको जो है online form जो है ये फिलअप करना है। उस पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो भी डालना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सिर्फ मेल आपको जो है इस जो मेल आईडी दे रखी है सिर्फ इसी मेल आईडी पे जो है आपको इसमें जो है करना है और, और किसी चीज़ें पे नहीं करना है। यही मेल आईडी रहेगी, इसी पे आपको जो है अपने डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं बीस तारीख से पहले पहले। तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जो <clears throat> आपको रजिस्ट्रेशन करना है, भरना किस तरह से है। कुछ इस तरह से आपको जो है अपना जो है फॉर्म फिलअप करना है। ये देखिए कॉलम वन है, जैसे अनुज कुमार इसमें नाम दे रखा है, तो Anuj Kumar, date of birth, air force sports control board enter the ये must be air force control, email ID ये आपका दे रखा है। इस तरह से आपको कुछ भरना है फॉर्म अपना, बहुत ध्यान से फॉर्म को भरना है, गलती बिल्कुल नहीं करनी है। ये फॉर्म है आपका, इस प्रकार आपका फॉर्म होगा और ये आपको भरना है। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको अपना भरना है, registration number generate after the submission online application date, online submit application mail ID, ये चीज़ें आपको जो है फॉर्म में भरनी है और अपना फ़ोटो लगाना है। उस इसे फॉर्म को भरने के बाद इस फॉर्म को इसमें name of the capital letter आपको लिखना है, फादर्स नेम लिखना है, यहाँ पर नेम फादर्स नेम ये आपको लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। उसके बाद अपना इसमें आपको Aadhaar card, matriculation certificate, intermediate education qualification, ये आपको भरना है। उसके बाद एग्ज़ाम पास, स्पोर्ट अचीवमेंट आपको इसमें भरने हैं। ये सिंपल फॉर्म है। लेवल रिप्रेजेंट आपने क्या रखा है, हाइट क्या है आपकी, ये आपको भरनी है। आइडेंटिफिकेशन मार्क, जो आपका एक कोई एक मार्क होगा, जो परमानेंट मार्क होगा, वो आपको यहाँ पर इसमें भरना है। पुलिस स्टेशन आपके नियर बाय, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, ये पिन कोड, एड्रेस, ये आपको सारी चीज़ें इसमें भरनी है। परमानेंट एड्रेस आपका रहेगा। उसके बाद नेशनलिटी, मैरिड या नो अनमैरिड, ये मोबाइल नंबर, ये आपका सारी चीज़ें इसमें आपको भरनी होगी। उसके बाद डिक्लेरेशन फॉर्म आपको भरना होगा। यहाँ पर अपने सिग्नेचर करने होंगे आपको, यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर करने होंगे और यहाँ पर आपको अपना लेफ्ट जो है थंब लगाना होगा। इसके बाद आपको जो है फॉर्म भरना है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट का अपना जो है मेडिकल टेस्ट का जो है फॉर्म भरना है। Signature names of parent relationship with candidate, ये आपको भरना है। Undertaking the physical fitness test medical eighteen years age, ये वाला आपको फॉर्म भरना है इसमें। उसके बाद आपको जो है इस मेल आईडी पर, इस मेल आईडी पर पीडीएफ बनाकर आपको जो है सेंड करना है। एक ही बार सेंड करना है। अगर आप ज़्यादा बार करेंगे तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो पूरे फॉर्म की पीडीएफ अच्छे से बना के डॉक्यूमेंट्स में देखिए, all the scan document mention above be send the single PDF file undertaking the application form the single mail. तो अपने ये फॉर्म प्लस जो भी आपके आ, जैसे सपोज करो आपकी टेंथ की मार्कशीट है, आधार कार्ड, इनकी सभी को एक स्कैन करके पीडीएफ बनाकर जो है आपको इस मेल पर भेजनी है। अपने सभी डॉक्यूमेंट्स के, टेंथ की, ट्वेल्थ की, स्पोर्ट अचीवमेंट की, सभी की एक पीडीएफ बनाकर और इस फॉर्म को सबसे पहले इस फॉर्म को आगे रखना है और फिर अपने जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है, आपका स्पोर्ट अचीवमेंट है, वो सभी जो है इसी के पीछे लगा के एक पीडीएफ आपको स्कैन करके, ये फॉर्म भी स्कैन करके जो है आपको आ, इस मेल पर जो है भेजना है। जिस तरह से हम और फॉर्म भरते हैं सेम उसी प्रकार से, जैसे ऑफलाइन फॉर्म भरते हैं सेम उसी प्रकार से इसको स्कैन करके आपको भरना है और इस मेल पे जो है सेंड करना है। दोस्तों आपसे निवेदन है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर कुछ और भी पूछना है तो आप टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। जय हिंद, जय भारत।